हलो माई यूटूब फेमली असलाओं लेकूं वेलकम टू माई यूटूब चैनल तो कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और मासला से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ तो अभी टाइम हो रहा है मोर्निंग का मोर्निंग का वही आइधिंग साथ आठ बज रहा होगा तो अभी इस टाइम पे तो बिल्कुल मोर्निंग में खाना नाश्टा कुछ बनाना रहता नहीं है तो वही रात का बरतन पड़ा रहता है और जाडू पोछा रहते हैं तो वो स अभी इस टाइम पर निप्टा रही हूं जल्दी जल्दी से ताकि अपना काम अगेरा करके फटा फट से और नहाल हो जल्दी से इसके बाद में थोड़ी देर आराम भी कर लूँगी अभी रमजान का टाइम चल रहा है तो सुबह तो खानवाना बनता नहीं है कुछ न कुछ रात की सबजी बनी होती है तो वो बच जाती है तो वो रखी रहती है और यहां पर काम करते करते बीच में कचला वाला गाड़ी आ गया था तो मैं यहां पर डाल जा रही हूं कर सोची कचला डाला हूं पहले इसके बाद काम करूंगी अपना और इधर मैं मिक्सर को साफ कर ऐस इरिया में कौल बहुत उड़ता है तु तो यह कुईलरा छेटरै तो इधर कौला बहुत उड़ता है काला काला और जाता चीपक जाते हैं और रात की सब्जी बसची होती है तो सुबै जीम मैं काम करके नत्फो और आराम चावला लेती हैं एक डेड़ बजे के सम्थिंग तो फिर तब तक मेरा अराम से सारा काम भी हो जाता है नहां भी लेती हूं फिर चावल बना लेती हूं इसके बाद यहां पे मैं मिक्सर वगेरा साफ करने के बाद फिर यहां पे मैं पोच्छा लगा रही हूँ और गैस को अच्छे से साफ कर रही हूँ क्योंकि अब तो गैस सही खाना बनाना रहता है तो कुछ नकुछ गिरी ही जाता है तो वही मैं यहाँ पे अच्छे से साफ कर रही हूँगा इसको चूले को तो यहाँ पे चूले को अच्छे से साफ कर लूँगी और मैं पोच्छा लगा लूँगी अब रहे गया है मेरा पोच्छा बागी सारा खुछ बिस्तर वागेरा तो सब मैं समेट ली हूँ और यहां पे देखें मैं आप सब को दिखा रहे हूँ कि मेरा घर वाला सारा काम समेट ली हूँ मैं सारा कुछ मैं फिनीज कर ली हूँ जाड़ू पोचा अब इस तरव अगेरा बरतन है यह सारा कुछ मेरा हो चुका है अब सिर्फ रह गया है एक दो कपड़े निकले हुए हैं इनके ड्यूटी वाले और मेरे को बस नहाना रह गया है बाकी सारा काम से मैं फिरी हो चुकी हूँ तो इस टाइम पर सुबह का खाना पिनग जंजट नहीं रहता तो मैं जल्दी से नहां भी लेती हूँ और यहां पर देखिए इनके एक तो कपड़े निकले हैं तो मैं यहां पर निर्मे से डुबा दे रहे हूँ ताकि एक कुछ लेट के लिए मत्तब दूबा के भीगा के रख देती हूं निर्मा पानी में तो यह अच्छे से फूल जाता है तो छूट जाता है तो वही मैं यहां पर भीगा रही हूँ हाईलो फेमली तो अभी टाइम हो रहा है बारा बच के दस मिनट तो मैं सारा काम करके और नहां चुकी हूं तो मैं सुची चली है अप लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं और मैं अभी चावल बना ली हूं नहां के आने के बाद क्यूंकि यह रोजा नहीं रखते अभी मतल अब आज संडे तो आज से इनकी सिफ्ट चेंज हो चुकी है तो यह फर्ष्ट सिफ्ट जाते हैं वही चार चार बजे के सम्थिंग तो अभी आते हूंगे एक तेड़ बजे के सम्थिंग आएंगे तो उनके लिए मैं चावल बना दी हूं और सबजी बची हुई है रात की तो मैं सोची चलिए अप लोग से धोड़ी सी बात कर लेते हैं और मेरा शारा काम हो चुका है तो मैं अब जारी हूं थोड़ा सा रेश्ट करूंगी इसके बाद फिर नमाज के टाइम हो जाएगा जोहर का फिर नमाज अदा करेंगे चलिए फिर मिलते हैं धर तक के लिए और यहां पर मैं जा रही हूं मसाला पिसने के लिए तो मैं बना रही हूं सबजी तो उसी के लिए मैं मसाला यहां पर निकाल के और जा रही हूं पिसने तो सबजी बना रही हूं मैं आलू और मस्टिक की तो सबजी तो मैं कट करके रख ली हूं तो मैं सोची कि पहले फिर मसाला पिष लेती हूं इसके बाद फिर फ्राई करूँगी और इधर यह लेथे हुए है तो मैं सांथ के साथ नशे बात भी करते जा रही हूँ और इहां पर देखे सब्सक्जी में रखी ती कट कर तो उसे मैं निकाल रहे हूए प्लेट में फ्राई करूँगी से और आज जब से रोजा स्टाराट हुआ है तब से घर में मतलब इफतार के टाइम नहीं रहते थे मतलब डिवटी रहती थी इनकी सेकेंड डिवटी थी तो ये चले जाते थे 12 बजे साड़े बारा बजे तक मैं आते थे वही रात में दस बजे शाड़े नौदस बजे तक तो मैं अकेली इफ़तार करती थी और बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था और यहां पर देखिए मैं टमाटर कट कर रही हूँ सबजी के लिए तो आज ये है तो इनसे देखिए मैं बिच-बिच में बाध भी करते जा रही हूँ और अपना काम भी कर रहे हूँ यह बोल रहे हैं यह बना लो वो बना लो तो मैं बोल रही हूं कि लगता है आप यह रोजा रखे हैं और इधर देखें मुस्कुरा रहे हैं वीडियो बनाने लगी तो आग बंद कर लिए हैं मैं बुली कि ऐसा लग रहा है जैसे आप ही रोजा रखें ये बना लो वो बना लो कर रहे हैं तो मैं बुली कि आज तो आप ने मेरा इफ्तार कोई स्पेसल बना दिया है बहले ही कुछ ज्यादा मैं नहीं बनाई हूँ पर आप ऐसे बात कर रहे हैं जैसे मेरा इफ्तार सब जीवा केरा और घर में रहते हैं तो सब को रोजा रखते हैं साथ में बहुत अच्छा लगता है इफ्तार करना और यहां तो बिल्कुल अके लिए चले जाते हैं ड्यूटी तो रहती हुँ मैं तो इधर देखिए पकोड़ी बनाई हुँ मैं और यह चाना अगरा है तो आ झा सकत है जाते हैं व्त रहती हैं और यह च शहलों है जा है चाना लगता हैं तो आले हैं साथीजमिक कर दो में भीजिए जह चाना लगता हैं पकंटों habitat isुछ्चार्ल थक्टर्स्ट setup यहा रावता हैं famous उस्टbn 900 met si सब कुँछ़ी तो यटा फ elावता हैं थ electrical पोती判ो था